Welcome to my classroom English. Kids, पिछले वीडियो में हमने सीखा था स्टूडेंट टॉकिंग टू टीचर और आज की वीडियो में हम सीखने वाले हैं STUDENTS TALKING TO STUDENTS. जी बच्चों, जब क्लास में बच्चे होते हैं तो आपस में अपने फ्रेंड्स से क्या-क्या चीज़ें English में बोलते हैं और सीखते हैं। चलिए आइए हम देखते हैं आज इसे। I hope आप इस वीडियो को एंजॉय भी करेंगे और सारे सेंटेंसेस को अच्छे से लर्न भी कर देंगे। So come on, let's do it. Classroom English का आज का पहला सेंटेंस है, क्या तुम टेस्ट के लिए तैयार हो? जब आपका कोई क्लास टेस्ट होता है तो आप अपने फ्रेंड से पूछते हो ना, क्या तुम टेस्ट के लिए तैयार हो? उसे आप English में कैसे पूछोगे? Are you ready for test? Are you ready for test? Clear? चलो हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या मैं तुम्हारी पेन ले सकता हूँ? अगर आपके पास पेन नहीं है या रिफिल एंड हो गई है या फिर आप भूल गए हो तो आप पूछते हो ना, क्या मैं तुम्हारी पेन ले सकता हूँ? तो आप अपने फ्रेंड से बोल सकते हो, may I take your pen please, या फिर may I borrow your pen please, may I take your pen please, या फिर may I borrow your pen please. Please आपको लगाना है क्योंकि आप अपने फ्रेंड से रिक्वेस्ट कर रहे हो, राइट? नेक्स्ट है, जब कभी आपके पास पेंसिल नहीं होती है और आप अपने फ्रेंड से पूछते हो, क्या तुम्हारे पास एक्स्ट्रा पेंसिल है, क्या तुम्हारे पास एक्स्ट्रा पेंसिल है, तो उसे आप English में कैसे पूछोगे? Do you have an extra pencil, do you have an extra pencil. Clear? चलो नेक्स्ट सेंटेंस है, क्या तुम मेरे साथ काम कर सकते हो? अगर आपको लगता है कि आपके फ्रेंड को आपके साथ काम करना चाहिए तो आप उससे पूछते हो, क्या तुम मेरे साथ काम कर सकते हो या काम करना पसंद करोगे, तो उसे आप English में कैसे पूछोगे? Can you work with me, can you work with me. Clear? चलो नेक्स्ट है, अगर आपका फ्रेंड आपकी हेल्प करता है और आप उससे हिंदी में बोलते हो धन्यवाद मेरी सहायता करने के लिए, तो उसे आप English में क्या बोलोगे? Thanks for your help, thanks for your help. बच्चों I hope आपको ये सेंटेंसेस अच्छे से समझ में आ रहे होंगे। अब आप इनकी English भी अच्छे से लर्न कर लेना और अपने दोस्तों के साथ भी इन सेंटेंसेस को डेली लाइफ में यूज़ करना। डेली लाइफ में सॉरी और thank you जैसे वर्ड जैसे आप बोलते हो ना, वैसे ही डेली लाइफ में इन सब सेंटेंसेस को भी आप English में बोलने की प्रैक्टिस करो, तब जाके आपकी English अच्छी होगी। हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है, अब किसकी टर्न है। जब आप क्लास में कभी गेम खेलते हो, टीचर नहीं आती है तो पूछते हो ना अब किसकी टर्न है, तो उसे स्टूडेंट English में क्या बोलते हैं? Whose turn is it, whose turn is it. Clear? Whose turn is it. Clear? मैं बार बार सेंटेंसेस को रिपीट करती हूँ बच्चों, ताकि आप भी सही प्रोनाउंस करना सीख सकें। एडिटेड वीडियोस और एडिटेड वॉइस सुनने में तो अच्छी लगती है, बट रियल लाइफ में आप अपनी वॉइस को कैसे एडिट करोगे, इसलिए मैं इसको बार बार रिपीट करती हूँ ताकि आप भी अच्छा प्रोनाउंस करना सीख सकें। अभी जब आप किसी गेम को खेलते वक्त बोलते हो अब तुम्हारी बारी या अब मेरी बारी है, तो आप उसको क्या बोलोगे English में? It's your turn या फिर it's my turn now. It's your turn या फिर it's my turn now. अब तुम्हारी बारी, it's your turn, मेरी बारी, इट्स my turn. Clear? चलो it is नहीं बोलोगे, इट्स। जब हम टॉकिंग करते हैं, स्पीकिंग होती है, तब हम it is नहीं बोलकर इट्स बोलते हैं।
नेक्स्ट, तुम विजेता हो। अगर आपका कोई फ्रेंड गेम में जीतता है तो उसे आप English में कैसे बोलोगे? You are the winner, you are the winner. ठीक है, मुस्कुराते हुए अच्छे से बोलोगे, उदास होकर के नहीं। You are the winner, very good. अभी देखिए, क्या तुमने सारा पाठ याद कर लिया? जब आपको टीचर चैप्टर लर्न करने को देती है तो आप अपने फ्रेंड से पूछते हो ना, क्या तुमने सारा याद कर लिया? तो इसे English में आप कैसे पूछोगे? Have you learn all the chapters, have you learn all the chapters. Clear? चलो नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, अगर अपने फ्रेंड से पूछते हो कोई सवाल, उसका जवाब आपको नहीं आता, तो आप बोलते हो ना मेरे प्रश्न का जवाब दो, तो आप ऐसे English में उससे कैसे बोलोगे? Answer my question please, answer my question please. Clear? क्या मैं तुम्हारे बगल में बैठ सकता हूँ? आपको कभी मन करता है ना अपने दोस्त के बगल में बैठने का, तो आप उससे कैसे रिक्वेस्ट करोगे? Can I sit beside you, can I sit beside you. Clear? बच्चों, ये मेरे वीडियो में मैंने जितने सेंटेंसेस बनाए हैं, अभी आप छुट्टियाँ हैं, आप घर पर हो, आप टीचर स्टूडेंट गेम खेलो और उस गेम में आप इन सारे English के सेंटेंसेस को यूज़ करो। बिलीव मी, आपको बहुत मज़ा भी आएगा और आपकी English भी इतनी अच्छी और इम्प्रूव हो जाएगी that you can't believe it कि इन छुट्टियों में आपने घर बैठे ही इतनी अच्छी English भी सीख ली। चलो कुछ और करते हैं, अभी शुरुआत है बच्चों, अभी इजी इजी सेंटेंस को ही लर्न करना सीखो। एक चीज़ मैं हमेशा अपने वीडियो के थ्रू आप सबको बता देना चाहती हूँ कि एक टाइम में ही वीडियोस को देख करके, सेंटेंस को पढ़ कर या सुनकर मज़ा आपको ज़रूर आ सकता है, अच्छा लग सकता है, बट वो सेंटेंस लर्न नहीं हो सकते हैं। आपको English स्पीकिंग करनी है, आपको उन्हें लर्न करके, आपको क्वेश्चन आंसर लर्न करके किसी को नहीं सुनाना है। इसलिए आप डेली लाइफ में आप इन्हें डेली रिपीट करें, तब वो लगेगा कि आप English बोलते हो, नहीं तो ऐसे लगेगा कि आप रटी रटाई English बोल रहे हो। क्लियर है? चलो आते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, नेक्स्ट सेंटेंस पर आते हैं। तुमसे मिलकर अच्छा लगा, तो क्या बोलोगे अपने फ्रेंड से? नाइस टू मीट you. बच्चों, आप इस सेंटेंस को जब आप सुबह सुबह स्कूल जाते हो ना, तो जाते वक्त भी आप बोल सकते हो नाइस टू मीट you, यानी कि how are you बोलने से अच्छा है आप ये बोला करो nice to meet you. Clear? चलो नेक्स्ट है, तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो। बोलते हो अपने फ्रेंड को ना, तुम मेरे सबसे अच्छे दोस्त हो, उससे आप English में क्या बोलोगे? You are my best friend, you are my best friend. आप स्कूल में होते हो, स्कूल में लाइब्रेरी भी होती है और आप बोलते हो फ्रेंड से चलो लाइब्रेरी चले, जहाँ आप पढ़ते हो, किताबें होती हैं, तो उससे English में कैसे बोलोगे? Let's go to library, let's go to library. Clear? चलो, तुम उदास क्यों हो? कभी कभी आपका फ्रेंड बहुत दुखी होता है तो आप पूछते हो ना तुम इतने उदास क्यों हो, तो उसे English में कैसे पूछोगे? Why are you upset, why are you upset. Good. आइए नेक्स्ट, क्या तुम इस कॉपी को रिया को दे सकते हो? आप कोई भी सेंटेंस, किसी का भी नाम बोल सकते हो। अगर आप अपने सीट पर से इस कॉपी को किसी नेक्स्ट फ्रेंड को देना चाहते हो तो आप अपनी फ्रेंड से बोलते हो ना जरा ये कॉपी इसको दे देना, उसे English में कैसे बोलोगे? Can you pass this copy to Riya please, can you pass this copy to Riya please. Clear?
अच्छा चलो नेक्स्ट है। अभी आप स्कूल से जब जाने लगते हो, छुट्टी होती है तो बाय बोलते हो ना, बाय कल मिलेंगे। अभी क्या बोलोगे? Bye see you tomorrow, bye see you tomorrow. Clear? चलो हमारा नेक्स्ट सेंटेंस है बुरा नहीं मानना। बुरा नहीं मानना, कभी कभी आपको अपने फ्रेंड की कोई बात अच्छी नहीं लगती तो आप बोलते हो ना बुरा नहीं मानना, मुझे तुम्हारी ये बात अच्छी नहीं लगी। उसे आप English में क्या बोलोगे? Don't mind it please, don't mind it please. बच्चों आज के लिए सिर्फ इतना ही। I hope आपको मेरी ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। तो आप इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और उनके साथ English में कन्वर्सेशन करना नहीं भूलिएगा। Thank you to all of you for watching my video.